नमस्कार, MV Health Tips channel में आपका स्वागत है स्कीन को हाइट्रेट कर रखने के लिए मॉस्चराइजर का इस्तमाल करते रहना चाहिए जहां पे खुजली हो रही है वहां बेकिंग सोडा का इस्तमाल करना चाहिए इससे खुजली की समस्या कम हो जाती है Anti-Eaching OTC क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसके लिए लेकिन आप एक बात ध्यान रखें कि उस क्रीम में ज़्यादा केमिकल्स ना हो आप कोशिस करें कि आयरुवेदिक जड़ी बूटियों से बनी क्रीम का ही इस्तेमाल करें Blood infection से खुझली होरे पर नीम के पत्ते और काली मिर्च के दाने पीस कर पानी के साथ सेवन करें नीम के पत्तों को पानी में उबाल कर छान लें असनान करने से खुझली खतम हो जाती है नारियल के तेल में कपूर मिला कर मालिस करने से खुझली से राहत मिलती है और नीम के पेड़ पर पकी निबॉली खाने से भी खुजली कम होती है सुबा साम टमाटर का रस पीने से खुजली खत्म हो जाती है अगर आपको हमारे उपायों से लाव नहीं होता है तो आप अपने टाक्टर्स से जरूर मिले हमारे द्वरा दी गई ये जानकारी एक्सपर्स की जानकारी के मुताबिक ही दी जाती है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परिसानी का हल ढूट रहे हैं तो आप हमें कमेंट बाक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद, नमस्कार